साथियों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। जैसा कि आपको पता है कि मैं इस चैनल पर लगातार Udhampur Srinagar Baramulla rail link project, जिसके तहत जम्मू को कश्मीर से जोड़ने का कार्य चल रहा है, उस पर अपडेट देता आ रहा हूँ। आज मैं इस वीडियो में एक बहुत अहम पार्ट का जो है प्रोग्रेस बताने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों का कमेंट आया हमारे लेटेस्ट वीडियो पे T1 tunnel जो कि श्री माता वैष्णो देवी जिस पहाड़ पे हैं उस पहाड़ के नीचे से पास हो रहा है का अपडेट मांगा गया है। तो आज मैं T1 tunnel को बारे में जो है उसके प्रोग्रेस के बारे में विस्तार से आपको बताएंगे, ठीक है। तो पहले हम थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे देते हैं कि Udhampur Srinagar Baramulla rail link project with map क्या चीज़ है। हालांकि कई बार हमने मैप के द्वारा इस प्रोजेक्ट के बारे में रूट को बताने की कोशिश किया है, प्रोग्रेस को बताया है, लेकिन तब भी कुछ लोग जो मान लीजिए कि कोई पीछे का वीडियो मेरा नहीं देखा है और उसको जानना है तो उसको भी इस वीडियो से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे देखिए पूरे रूट की अगर हम बात करें तो ये उधमपुर है। एक मिनट, कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए ये उधमपुर है, ठीक है। उधमपुर से जब आप श्रीनगर साइड में बढ़ेंगे तो अगला स्टेशन आएगा कटरा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपको छोटा सा दिख रहा होगा ये T1 tunnel है। उसके आगे आप बढ़ोगे तो आपको अंजी खाड़ ब्रिज दिखेगा। इस पूरे प्रोजेक्ट में दो ब्रिज जो एक तरह से इंडिया में तो हाईएस्ट है ही, बाकी वर्ल्ड लेवल पे भी अपना जो है बहुत बड़ा इमेज बनाकर रखे हैं अपने डिज़ाइन के हिसाब से, और उनकी जो हाइट है और जो टेक्नोलॉजी उसमें यूज हुई है उसके बिहाफ पर। तो अगर हम अंजी खाड़ ब्रिज की बात करें तो अंजी खाड़ ब्रिज जो है इसका जो कंस्ट्रक्शन था ये बहुत ही जटिल था, बहुत ही कठिन था, क्योंकि जिस जगह पे इसको बनाना था वहाँ पे इस ब्रिज के एक एंड में तो थोड़ी सी फिजिबिलिटी थी, लेकिन दूसरे एंड में पहाड़ जो है काफ़ी वर्टिकल होने की वजह से, काफ़ी खड़ा पहाड़ होने की वजह से फिजिबिलिटी नहीं थी। तो इसलिए इसको बनाने के लिए एक ही तरफ से जो है काम करते करते दूसरे तरफ पे, दूसरे एंड पे पहुंचा गया है। तो इसलिए इसका जो डिज़ाइन है और जो उस पर केबलें लगी हुई हैं, ये सब अपने में जो है काफ़ी बहुत ख़ास हैं और बड़ा अलग तरीके से इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है, ठीक है। आगे जब आप बढ़ेंगे तो रियासी, ये रियासी स्टेशन है, ये देखिए ये रियासी स्टेशन है, ठीक है। और उसके आगे जब आप बढ़ेंगे तो आपको एक ब्रिज दिखेगा, ये chenabbridge, ठीक है। दो ब्रिजों की बात हमने की, अंजी खाट को पहले बता दिया, chenabbridge. chenabbridge जो है वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रेलवे ब्रिज है, ठीक है, तो इसलिए ये भी अपने में खास हो जाता है। तो इस पूरे प्रोजेक्ट पे दो बहुत बड़े ब्रिज बनाए गए हैं, एक अंजी खाट ब्रिज और एक chenabbridge, ठीक है। अंजी खाट ब्रिज और chenabbridge के बारे में आपको और डिटेल मिल जाएगा, इसके डिज़ाइन के बारे में और क्यों ये खास है, इसके लिए आपको मेरे चैनल पे जाके आप सर्च करोगे chenabbridge या अंजी खाट ब्रिज, तो वहाँ से आपको वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे स्टेशन हैं। अगर हम पूरे और डिटेल में इसके बात करूं कि कहाँ से ट्रेन चल गई है, तो ये देखिए लास्ट जो एंड है वो बारामूला है। इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम ही है Udhampur Srinagar Baramulla rail link project, यानी कि इन तीनों जगहों को जोड़ा, ये प्रोजेक्ट जोड़ रहा है, इसलिए इसी के नाम पे इसका नाम पड़ गया है, ठीक है। तो आपको बता दूं, यहाँ से ये बारामूला से लेके ये जितना ग्रीन कलर का आपको ट्रैक दिख रहा है, यहाँ कहाँ तक, बनिहाल तक, ये देखिए बनिहाल है, ये जो है काफ़ी पहले ही बन के रेडी हो चुका था और जो ऑपरेशनल हो गया था कब, 2009 में। ये 118 किलोमीटर का पैच था, ठीक है, 118 किलोमीटर का पैच था विथ ये जो आपका बनिहाल तक 118 यहाँ तक था आपका, ठीक है, इस जगह तक काजीकुंड तक, ठीक है। उसके बाद 18 किलोमीटर और काजीकुंड से बनिहाल, तो यानी कि 118 और प्लस 18 यानी कि 136 किलोमीटर जो है बारामूला से बनिहाल तक 136 किलोमीटर जो है उसमें एक सौ अट्ठारह किलोमीटर जो 2009 में बन के तैयार हुआ, बाकी 18 किलोमीटर 2013 में बन के तैयार हो गया था, ठीक है, काफ़ी पहले। और एक हिस्सा इधर आप डाउन में आएंगे तो कटरा से उधमपुर, ठीक है, कटरा से उधमपुर जो कि 25 किलोमीटर का एक हिस्सा है, ये 2014 में ऑपरेशनल हो चुका था, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हम मिटा देते हैं। अब बताएंगे मेन पार्ट जिसमें काम चल रहा है वो है बनिहाल से कटरा की बात। इसमें भी एक हिस्सा जो है ये आपका संगलदान रेलवे स्टेशन है, ठीक है। तो ये संगलदान रेलवे स्टेशन से बनिहाल तक जो कि 48 किलोमीटर है, ठीक है, संगलदान से बनिहाल तक जो कि 48 किलोमीटर है, यह अभी 2024 जनवरी में इस ट्रैक पे जो है ट्रेन चलना स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो जो लोग हमारे वीडियो को लगातार देखते हैं उनको ये चीज़ें पता होगा, ठीक है। और अगर कोई जम्मू से बाहर का भी इस वीडियो को देख रहा होगा तो चूँकि काफ़ी लोग जो है जे एन के में घूमने आते हैं, चूँकि यहाँ पे श्रीनगर, कश्मीर या अपने में बहुत ही अच्छा प्लेस है जो यहाँ पे टूरिज़्म डेवलप है, उसको देखने के लिए लोग आते हैं यहाँ पे, ठीक है। और कटरा माता वैष्णो देवी का है ही, तो उसके लिए कटरा तक तो लोग भी आते हैं, इसलिए रूट बाकी लोगों को भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने बता दिया ये 48 किलोमीटर ऑलरेडी ऑपरेशनल हो चुका है। अब हम आते हैं अगले हिस्से में जो ऑपरेशनल होना बाकी है, जिसमें अभी सारी प्रक्रिया चल रही हैं, वो है ये संगलदान आपका railway station. Sangaldan railway station से कहाँ, कटरा तक। अब ये चूँकि संगलदान, चूँकि बनिहाल से, ये बनिहाल से उधमपुर, ये टोटल जो पैच है ये 111 किलोमीटर का है, देखिए, ठीक है, जो कि इन प्रोग्रेस में दिखाया गया है, लेकिन तब ये वाला पोर्शन तो ऑलरेडी चल चुका है संगलदान से ये, तो 48 किलोमीटर चल गया, तो 111 में से 48 अगर आप घटा दोगे, ठीक है, तो ये आपका तिरसठ किलोमीटर जो है और बचा हुआ। वो तिरसठ किलोमीटर कहाँ है, वो संगलदान से लेके कटरा तक है, ठीक है। और इसी को ऑपरेशनल करने का पूरी तैयारी ज़ोरों शोरों से चल रही है और हम एकदम नियर अबाउट है। इसी से रिलेटेड मैं आपको बस दो तीन दिन बीस तारीख को एक मेमो ट्रेल ट्रेन का ट्रायल हुआ है संगलदान से, संगलदान से, ये आपका संगलदान है, संगलदान से कहाँ, कटरा नहीं, कटरा में अभी नहीं हो पाया, इसकी कहानी मैं आपको बताता हूँ। संगलदान से रियासी, ठीक है, संगलदान से रियासी स्टेशन तक हुआ है ट्रायल। तो एक्चुअली इसी पार्ट का जो है अभी सीआरएस होना है, जो कि 26, 27 और 28 तीन दिनों में मिला के होना है, ठीक है, पूरे पैच में सीआरएस। सीआरएस क्या होता है, कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी की एक टीम होती है जो ट्रैक को चेक करते हैं, शेड्यूल ऑफ डायमेंशन को चेक करते हैं और अप्रूवल देते हैं सारे मेजरमेंट को देखते हुए कि ये ट्रैक जो है अब ट्रेन चलने के लिए रेडी है, और उनके अप्रूवल के बाद ट्रेन चलना शुरू हो जाता है, ठीक है। अब रही बात एक पोर्शन का जिस पे काफ़ी कमेंट आया, वो आया टी वन टनल के बारे में, क्योंकि अभी हम कहाँ, हम रियासी तक पहुँच रहे हैं, अब रियासी से कटरा नहीं पहुँच पा रहे हैं, क्योंकि ये जो टी वन टनल है, ठीक है, ये जो टी वन टनल है, ये टी वन टनल जो है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन इन प्रोग्रेस में है और इसके बारे में बहुत बार हम इसका जो है डिटेल दे चुका हूँ, इतिहास बता चुका हूँ। टी वन टनल जो है माता वैष्णो देवी का जो पहाड़ है उसके नीचे से पास हो रहा है और इस पैच में, इस एरिया में लगभग 300 मीटर चौड़े एक वाटर बॉडी, बहुत बड़ी वाटर बॉडी, ठीक है। अगर कोई सिविल इंजीनियर देख रहा है तो उसको जैसे आप बोल सकते हैं इक्वीफर वगैरह बोलते हो, ठीक है, मतलब पहाड़ के अंदर अंदर जो है पानी निकलता रहता है, ठीक है। तो एक 300 मीटर चौड़े वाटर बॉडी यहाँ पे पाया जाता है, जिसकी वजह से बीच में इसका अलाइनमेंट भी चेंज किया गया था बहुत पहले, ठीक है, क्योंकि बार बार वहाँ से जो है टनलिंग हो नहीं पा रहा था। हालांकि अलाइनमेंट चेंज किया गया है, अलाइनमेंट चेंज करने के बाद भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स बीच बीच में आ रही हैं। बीच बीच में वहाँ पे वो पानी निकलने लगता है बहुत तेज़ी से, और इतना तेज़ी से निकलता है कि वहाँ पे जो काम करने वाली मशीनें, एक्सकेवेटर वगैरह रहते सब बहने लगते हैं, ठीक है। इस फ्लो से पानी निकलता है, तो आप समझ लीजिए कि कितना ख़तरनाक है, ठीक है। तो इसमें वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है और ये कब तक कंप्लीट होगा, इसमें क्या-क्या काम बचा हुआ है, इसके बारे में अभी हम आगे बात करते हैं, ठीक है। काम के बारे में बात करें हम कि टी वन में काम क्या बचा हुआ है, तो काम एक वर्ड है बेंचिंग, ठीक है। साधारण भाषा में अगर हम बोलें, अगर कोई टनल का काम किया सिविल इंजीनियर को पता होगा, लेकिन जनरल बहुत सारे लोग जनरल भी हैं जो वीडियो को देखना चाहते हैं, तो अगर इसमें हम बेंचिंग का बात करेंगे तो जैसे ये जो पूरा पोर्शन है, ये, ये बॉटम में इसको जो है एक्सकेवेट करना होता है, खोद करके निकालना होता है। फिर ये जो आपको इस तरह से बॉटम में दिख रहा है ये सरिया, इस तरह से सरिया लगता है और इसी तरह से ऊपर से भी सरिया पूरे टनल में लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से सरिया लगा के फिर यहाँ बॉटम में इस जगह पे कंक्रीट करना होता है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे इसे कंक्रीट करते हैं इसको इन्वर्ट बोलते हैं और इसको इस पोर्शन को बेंचिंग बोलते हैं। जो ये पूरा पोर्शन है इसको बेंचिंग बोलते हैं। खोद के निकाल के इस तरह सरिया लगा के जब हम कंक्रीट इसको भर देते हैं एक लेवल तक, ठीक है, तो उसको इन्वर्ट बोलते हैं। तो अगर इस पूरे की बात करें तो ठीक है, ये मैं आपको ऐसे बता दे रहा हूँ, ठीक है, ये बेंचिंग वर्ड बोलते हैं, ठीक है। इस पूरे पोर्शन को खोद के निकालना होता है, फिर बॉटम में कंक्रीट करना होता है। तो ये जो काम बचा है बेंचिंग का, ठीक है, ये जो बेंचिंग का काम बचा हुआ है ये बचा हुआ है 100 मीटर अप्रॉक्सीमेटली, 100 मीटर काम बचा हुआ है। ये बहुत स्लो होता है, देखने से लग रहा है ये बहुत स्लो होता है, मुश्किल से जो है 1 से 2 मीटर जो है एक दिन में हो पाता है, ठीक है। जब वो, अ, पूरे पोर्शन में वो बेंचिंग होने के बाद ये इस तरह से प्लेन दिखेगा, फिर जैसे यहाँ पे इस पोर्शन में कंक्रीट किया गया, ठीक है, ये पोर्शन में कंक्रीट किया गया, इसी को इन्वर्ट बोलते हैं, इन्वर्ट, ठीक है। ये जो इन्वर्ट का काम है ये 150 मीटर बचा हुआ है लगभग, ठीक है, लगभग डेढ़ सौ मीटर बचा हुआ है, ठीक है। तो चूँकि बेंचिंग जब एक दिन में एक डेढ़ मीटर होता है तो उस हिसाब से ये भी होता है, इसलिए बहुत स्लो होता है। स्लो करना पड़ा चूँकि काम बहुत क्रिटिकल है वहाँ पे, इसलिए फास्ट काम नहीं कर पा रहे हैं। ये स्क्वेटर है, स्क्वेटर में ये कटर लगा हुआ है, ये राउंड में घूमता रहता है और काटता रहता है, ठीक है। तो इस तरह से कटिंग भी होती है, तो कटिंग में भी इसलिए टाइम लगता है, ठीक है। उसके बाद जब ये कटिंग बेंचिंग हो जाएगा, ठीक है, कटिंग बेंचिंग हो जाएगा तो इस पूरे ऊपर वाले पास में कंक्रीट होना, जिसको लाइनिंग बोला जाता है, लाइनिंग, ठीक है, लाइनिंग और बोला जाता है। आप सिंपल भाषा में रख लो इसको, यहाँ पे ऐसे ये पूरा कंक्रीट होना, ये पूरा जो है कंक्रीट होना इस पोर्शन में, ठीक है। ये जो कंक्रीट है, लाइनिंग का जो काम है, ये लगभग 300 मीटर बचा हुआ है, ठीक है। तो अभी इसका जो टारगेट डेट दिया गया था ऑफिशियली, ठीक है, वो अगस्त में दिया गया था, जो कि इंटरव्यू में भी किसी रेलवे के बड़े अधिकारी के द्वारा बताया गया है, बताया गया था। तो ये अगस्त में जो है टारगेट डेट था, लेकिन ये अगस्त में अब नहीं हो पाएगा। पॉसिबली जिस हिसाब से काम बचा उस हिसाब से ये दिसंबर, दिसंबर 2024 तक कंप्लीट होने के चांसेस, ठीक है। तो I hope information आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और इस तरह से आपको वीडियो लगातार चाहिए और अपडेट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि और लोगों को भी इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है। Thank you for watching.